हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ egg bread pakora. इसे बनाना बहुत आसान है। इसे आप चाय के टाइम पर बना सकते हैं, लंच बॉक्स में डाल सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने जहाँ पर चार एग लिए हैं। मैंने पांच bread स्लाइस ली हैं और कैंची से इसे कट कर लिया है। आप चाहें तो चाकू से कट कर सकते हैं, पर कैंची से कट करना ज़्यादा आसान होता है। मैंने सभी bread स्लाइस को इस तरह से कट कर लिया है। घी को गर्म होने के लिए रख देते हैं जब तक हमारा अंडे का बैटर तैयार होता है। सबसे पहले एक बाउल लेंगे और उसमें तीन चम्मच दूध डालेंगे। दूध डालने से हमारे एग के बैटर में मसालों की गांठ नहीं पड़ती, वह बहुत आसानी से मिक्स हो जाते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप चाहें तो हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच नमक, आप अपने टेस्ट के अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए, थोड़ा सा गरम मसाला और आमचूर पाउडर। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे एग। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैंने अभी इसमें हरा धनिया ऐड नहीं किया क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि दूध डालने से हमारा बैटर कितना अच्छे से मिक्स होता है। एग को मिक्स होने के लिए टाइम लग रहा है, पर मसालों की कोई गांठ नहीं बनी। और अब मैं डाल रही हूँ कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालने से पकौड़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हमारा बैटर तैयार है। दूसरी तरफ हमारा घी भी गर्म हो चुका है। bread को इस मिश्रण में डिप करने से पहले एक बार चम्मच को इसमें घुमाएंगे ताकि जो हमारे मसाले इस बाउल के नीचे बैठ गए हैं वह साथ में मिक्स हो जाएं। bread स्लाइस को इस मिश्रण में डिप करेंगे और फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। अभी आपको यह मिश्रण पतला लग रहा होगा, पर फ्राई होने के बाद देखिए हमारे egg bread pakora कितने अच्छे बनते हैं। इस तरह से हम अपने सभी bread एग पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे। अगर आपको लगे कि इनमें घी ज़्यादा है तो आप नैपकिन का यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो न्यूज़पेपर, और उनमें पकौड़ों को इस तरह से रखकर प्रेस कर दीजिए। पकौड़ों में जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वह इस तरह से निकल जाएगा। देखिए हमारे bread egg pakora कितने अच्छे बने हैं। इन्हें बनाना बहुत आसान है और समय भी बहुत कम लगता है।
आप इन्हें अपने घर में बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और चाय के साथ ही इंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.